हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम dr.Gajendra purohit है। IIT JAM 2024 का एग्जाम देने वाले हैं। सर एक महीना बचा है, सर बहुत डर लग रहा है, सर पता नहीं एग्ज़ाम कैसा होगा और सर समझ में नहीं आ रहा है, सर तैयारी तो बहुत अच्छी है पर अब कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, सर क्या करें। तो आज मैं आपके सामने इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगा कि लास्ट एक महीने में आपको क्या करना चाहिए। सुन शुरू करते हैं। सबसे पहली बात यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है, useless discussion and comparison after the test. देखो कॉन्फिडेंस कब डाउन होता है, जब आप किसी से कंपैरिजन शुरू करते हैं। यार आपके पास एक महीना बचा है, आपने बहुत अच्छी तैयारी करी है, पर आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो रहा है, आपको डर लग रहा है। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो कि यार दूसरा अच्छा कर रहा है, हो सकता है उसने उस किताब से पढ़ा है, मैंने इस किताब से नहीं पढ़ा है, वो ये टेस्ट सीरीज लगा रहा है, मैंने वो टेस्ट सीरीज नहीं लगाई। कहीं ना कहीं जो कंपेरिजन होता है ये स्टूडेंट्स का कॉन्फिडेंस डाउन करता है। तो आप जो भी टेस्ट दें या आप तैयारी करें तो आप यहाँ पर डिस्कशन ना करें, खास करके रिजल्ट को लेके, या तूने कौन सी किताब पढ़ी, तूने कौन सी टेस्ट सीरीज दी, तूने कौन कौन से टॉपिक पढ़ लिए, तूने क्या कर लिया। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो कहीं ना कहीं आपको बताएंगे मैंने ये पढ़ लिया, मैंने वो पढ़ लिया, उनका रिजल्ट क्या आने वाला है ये तो आपको नहीं पता है, पर कहीं ना कहीं वो आपका कॉन्फिडेंस जरूर डाउन कर देगा। तो आप कंपेयर मत करिए, आप अपने तरीके से तैयारी करिए। जब आप अपने तरीके से तैयारी करेंगे आपका जो रिजल्ट है वो भी बहुत अच्छा यहाँ पे मिलने वाला है। तो कंपेयर मत करिए। दूसरा, सेल्फ कंट्रोल, ये बहुत जरूरी है, है ना। मैं जब भी बच्चों को देखता हूँ IIT JAM वाले स्टूडेंट्स को, वो कहीं ना कहीं व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हैं या इंस्टाग्राम, आपका कहीं ना कहीं समय जो है वो सोशल मीडिया पे ज़्यादा खराब हो रहा है। मतलब ऐसा नहीं कि सोशल मीडिया नहीं यूज़ करना चाहिए, भाई ये करना चाहिए, but there should be a balance, है ना। ऐसा नहीं कि दिन भर आप वहीं डिस्कशन कर रहे हो। आप, मैंने बच्चों को देखा है, वाले एक व्हाट्सअप ग्रुप में डिस्कशन चल रहा है दिन भर, क्वेश्चन वो, वो क्वेश्चन भेज रहा नहीं, ये क्वेश्चन भेज रहा, कितना टाइम खराब होता है भाई। और कहीं ना कहीं फालतू डिस्कशन में आप टाइम खराब कर दो, कोई क्या बात कर रहा है, कोई क्या बात कर रहा है। भाई सोशल मीडिया को एक महीने के लिए छोड़ दो साइड में, है ना। अगर आपको यूट्यूब पर लाइव हो रहा है या कुछ छोटा मोटा कोई इन्फॉर्मेशन के लिए खोल के देख लीजिए, बाकी ज़्यादा टाइम मत खराब करिए। ये व्हाट्सएप पे डिस्कशन वाला जो टाइम है ना, इसको कहीं ना कहीं पढ़ने में लगाइए। तो सोशल मीडिया से थोड़ा सा दूर रहिए, क्योंकि सोशल मीडिया भी कहीं ना कहीं एक दुख का कारण होता है। कोई बाई चांस एक क्वेश्चन आपने शेयर किया और दूसरे ने सॉल्व कर दिया तो आपको लगेगा अरे यार मेरे को तो आता ही नहीं, उसने कर लिया है। ये कहीं ना कहीं समस्या पैदा करता है। Take care of your health, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। होता क्या है कि हम लोग न तो हमारे उठने का समय है, नहीं हमारे सोने का समय है, नहीं हमारे पढ़ने का समय है, नहीं हमारे खाने पीने का कोई प्रॉपर टाइमिंग है। आप थोड़ा सा डिसिप्लिन होइए और बैलेंस रखिए अपनी जो भी दिनचर्या है उसको। अगर आप बैलेंस रखेंगे और सही समय पढ़ाई करेंगे और सही समय पर अगर खाएंगे तो आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा हेल्दी भी रहेंगे, और अगर आप हेल्दी हैं तो आपका दिमाग भी हेल्दी रहेगा। तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए, अपने आप को बैलेंस करिए। अगर योगा और मेडिटेशन करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, ये कहीं ना कहीं आपको फिट और हेल्दी बना के रखेगा, और जितना फिट और हेल्दी रहेंगे उतना कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा रहेगा। देखो आपको बताना चाह रहा हूँ कि मैं जब सुबह सुबह एक घंटा टेबल टेनिस खेलता हूँ या मैं योगा करता हूँ तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा पूरा दिन अच्छा निकलता है, आप एकदम एनर्जाइज रहते हैं, है ना। मैं स्टूडेंट्स को देखता हूँ, मैं कुछ बच्चे मुझे कमेंट करके बोलते हैं सर मैं IIT JAM की तैयारी करता हूँ पर सर एक मेरे को प्रॉब्लम है। मैंने कहा क्या? सर मेरे को नींद बहुत आती है सर, जैसे ही मैं <laughs> पढ़ता हूँ मुझे नींद आने लग जाती है। क्यों भैया? आप फिट नहीं हो यार, आप कहीं ना कहीं बाहर घूमो, आप बिस्तर पे कहीं ना कहीं सोते हुए पढ़ रहे हो या चार पांच फ्रेंड है वहाँ म्यूजिक चल रहा है और आप पढ़ाई कर रहे हो, फोकस होकर पढ़ाई करिए। मैं भी खुद हॉस्टल लाइफ में रहा हूँ तो मेरे फ्रेंड्स होते थे वो रात को 12 बजे 1 बजे तक आपस में बातें बातें कर रहे हैं, थोड़ा बहुत पढ़ लिया तो रात को 1 बजे तक मैंने पढ़ाई करी। अरे भैया 1 बजे तक पढ़ाई करी पर कितने घंटे पढ़ाई करी वो भी तो देख ले। आधा घंटा 1 घंटा आप पढ़ रहे हो, बाकी 5 घंटे पंचायती कर रहे हो और आप बोल रहे हो कि आपने रात को 1 बजे तक पढ़ाई करी। Don't waste your time. जब भी आपको लगे कि आप कहीं फ्रेंड से बात कर रहे हैं या इधर उधर घूम रहे हैं, आपको लगना चाहिए कि मेरा समय खराब हो रहा है, राइट, मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप, है ना। जो भी आप समय व्यतीत कर रहे हैं वो कहने के प्रोडक्टिव होना चाहिए, वो कहने के आपके नॉलेज को अपग्रेड करते हुए दिखना चाहिए। सेकंड है यहाँ पे सफिशिएंट स्लीप। रात को 1 बजे सो रहे हो, सुबह आप 5-6 बजे उठ गए या 6-7 बजे उठ गए, उसके बाद भी आप कहने के बच्चों को देखता हूँ मैं रात को 1 बजे सो रहा है तो उस टाइम पे मोबाइल चला लिया, कोई मूवी देख ली, कोई वेब सीरीज़ देख ली, या कहीं आप रील चला रहे हो, आप लेट सो रहे हो, उसके बाद आप, आपका उठने का समय भी फिक्स नहीं है, आप ढंग से सो नहीं पा रहे। आपको यहाँ पे नींद पूरी लेनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। हेल्दी माइंड होना बहुत ही आवश्यक है। आप कितनी भी मेहनत कर लो, जब तक आपका माइंड हेल्दी नहीं है, आप अपने दिमाग को कहने के आराम नहीं दे रहे, तो ये कहने के समस्या का कारण बन जाता है। तो इसलिए मैं आपको बोलना चाहता हूं कि आप मेहनत करिए। मेहनत तो हर स्टूडेंट करता है, पर कौन कितना मेंटली स्ट्रांग है, वो जो एग्जाम का 3 घंटा होता है ना, वो भी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। खैर मैं इस पर एक वीडियो अपलोड करूंगा बहुत जल्दी कि आपको कैसे पेपर अटेम्प्ट करना चाहिए। पर आप यहां पे एक बात समझने की कोशिश करिए कि आप मेहनत तो कर रहे हैं, सकारात्मक परिणाम नहीं मिल रहा है, तो इसके ऊपर आपको काम करने की जरूरत है कि ऐसी कौन सी कमियां हैं। और नॉर्मली जो कमियां होती है वो हमारी रूटीन लाइफ में ही होती है, है ना। हम यहाँ पे जो मैंने आपको बोला है ना, इन सब चीज़ों को फॉलो नहीं कर रहे होते, हम टाइम पे नहीं उठ रहे हैं, हम लोग कहने कि खाने पीने का हमारा टाइम फिक्स नहीं है, हम बस खाली लाइक सोशल मीडिया पे बैठे हुए टाइम पास कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं, हम सोच रहे हैं कि हम पढ़ाई कर रहे हैं। ये आपको कहीं ना कहीं देखने की ज़रूरत है। मॉक टेस्ट हमेशा देते रहिए। मैं बच्चों को पूछता हूँ, बच्चा मुझे बोलता है सर मेरे को टेस्ट सीरीज देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? मैंने कहा क्यों बेटा दे देनी चाहिए। नहीं सर मेरा तो अभी सिलेबस ही कंप्लीट नहीं हुआ। तो क्या हुआ भैया, सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ तो दे दे टेस्ट यार, है ना। टेस्ट देगा, हो सकता है कि तूने जो टॉपिक नहीं पढ़ा है उसके क्वेश्चंस वहां पे तेरे को नजर आए, जब तुम वापस पढ़ाई करोगे तो आपको समझ में आएगा ये क्वेश्चन तो मैंने टेस्ट में दिया था और इसका आंसर ये था और मुझे पता नहीं था उस टाइम पे, पर अब मेरे को समझ में आ गया। तो यार आपको टेस्ट देना चाहिए। आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि मेरा सिलेबस हुआ कि नहीं हुआ, मैं तो एक बार पूरा अच्छा सिलेबस कंप्लीट करूं फिर मैं टेस्ट दूंगा। भैया नहीं, आपको यहाँ पे टेस्ट सीरीज देते रहना चाहिए। जितने क्वेश्चन सॉल्व करोगे उतना ज्यादा अच्छा है। देखो मैं देखता हूं कुछ लोगों को जो कि थ्योरी में बच्चे को इतना उलझा के रखते हैं कि कहने के उनके पास क्वेश्चन सॉल्व करने का समय नहीं होता और वो थ्योरी में इतने उलझ के रह जाते हैं कि वो क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं। अल्टीमेटली आपको एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो क्वेश्चन सॉल्व करने की जो प्रैक्टिस है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाइए। मैं अपने मैथ्स केयर ऐप पे बच्चों की क्लासेस लेता हूँ, लगभग 4 से 5 घंटे में पढ़ाता हूँ, जहाँ पर हर क्लास के अंदर मैं 8 से 10 क्वेश्चन बच्चों को सॉल्व कराता हूँ। मॉर्निंग में जो कॉम्बैट सीरीज होती है उसमें लगभग 8 से 10 क्वेश्चन मैं कराता हूँ। वन शॉट सीरीज जिसमें 7 से 8 क्वेश्चन कराता हूँ। डीपीपी सॉल्यूशंस है, हमारी जो प्लस की क्लासेस होती है उसमें भी हम कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन बच्चों को कराते हैं। तो दिन में लगभग 40 से 50 क्वेश्चन मैं क्लास के अंदर कराता हूँ। और अगर कोई बच्चा एक महीने में भी यहाँ पे लगातार पढ़ता है और 50 क्वेश्चन रोज लगाता है तो भैया एक महीने में आप 1500 क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हो और 1500 क्वेश्चन इनफ होते हैं। अगर आपने 4 से 5 हजार क्वेश्चन लगा लिए अलग अलग टॉपिक मिला के, भैया आपको कोई एग्जाम क्रैक करने से नहीं रोक सकता है। जितने आप क्वेश्चंस लगाएंगे उतने आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे, उतने कंसेप्ट्स रिवाइज भी होंगे। यार ये समझने की ज़रूरत है। और भैया डरने से कुछ होने वाला नहीं है, है ना। रिजल्ट तुम्हारे हाथ में नहीं है, तुम्हारे हाथ में मेहनत है, तो मेहनत पे फोकस करिए। मत सोचिए, ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखिए कि ये IIT JAM exam crack नहीं हुआ तो क्या होगा और क्रैक हो गया तो क्या होगा, मत सोचो उसके बारे में, है ना। तुम्हारे हाथ में ये सब चीज़ें नहीं है, तुम्हारे हाथ में सिर्फ मेहनत है, तो मेहनत करिए, है ना। ज़्यादा रिजल्ट पे दिमाग लगाओगे ना, ज़्यादा उसके बारे में सोचोगे तो फिर कहीं ना कहीं परेशानी होगी। और कंपेरिजन मत करिए, ठीक है। अरे IIT JAM नहीं हुआ तो CUET PG है ना भाई, भर उसका फॉर्म निकला हुआ नोटिफिकेशन पर, मैंने वीडियो पर अपलोड किया, कैसे फॉर्म भरना है इसका वीडियो यहाँ देख लेना। टेंशन किस बात की, ये नहीं हुआ तो दूसरा ऑप्शन तो है, काय को परेशान होते हो भाई। मत सोचो, जितना ज्यादा आप यहाँ पे नेगेटिव सोचोगे उतना कॉन्फिडेंस डाउन होगा, उतना ही आप यहाँ पे रिजल्ट से दूर होते जाएंगे। तो हमेशा सकारात्मक सोचिए, जैसा हम सोचते हैं वैसा ही हमारे जीवन में होने लग जाता है। आपको डर लग रहा है कि एग्जाम क्रैक नहीं होगा, एग्जाम क्रैक नहीं होगा, भैया कभी-कभी क्या होता है कि कुछ चीज़ें सत्य भी हो जाती है, तो मत सोचिए नेगेटिव, राइट। अच्छा सोचिए, अच्छा सोचोगे तो जीवन में सब अच्छा ही होगा। वाली बात है कि आपकी तबीयत खराब है और आपने ये सोच लिया कि मेरी तो मृत्यु निश्चित है, तो भैया कोई उसको डॉक्टर भी नहीं उठा सकता है। क्लियर है? तो कहने के आपके मन में सकारात्मक भाव आने चाहिए, पॉजिटिविटी आप रखिए, है ना। आपके हाथ में सिर्फ मेहनत है। और ये जो नेगेटिव लोग हैं ना, जो भी फ्रेंड्स होते हैं जो बकवास कर रहे होते हैं ना, ऐसे हम आपकी क्लास में बहुत सारे मिलेंगे ना जिन्होंने IIT JAM का फॉर्म भर लिया और दिन भर पंचायती करेंगे और मेरा एग्जाम क्रैक होने वाला है, मेरा एग्जाम क्रैक, साला पढ़ाई तो कुछ किया नहीं, खाली बकवास कर रहा है। तो ऐसे लोगों को देख के डरने की जरूरत नहीं है, है ना। भैया वो तो तीन घंटे का एग्जाम देने के बाद जब बाहर निकलोगे तो पता पड़ेगा किसका क्रैक होने वाला है ना। पंचायती तो बहुत सारे एग्जाम से पहले करते हैं, तो डोंट फोकस ऑन दैट। ये सब बातें मुझे आप सभी को बतानी थी। वैसे और भी कोई आपका एक्सपीरियंस है कि सर एग्जाम के दौरान मेरे को ये भी फील हो रहा है, तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। बाकी जो मैंने आपको बताया वो कैसा लगा उसके बारे में प्लीज मुझे जरूर बताइएगा। अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो हमारी जो मैराथन सीरीज है वो हर संडे को मैं स्टार्ट कर रहा हूं, और ये जो मैराथन है ये इंटीग्रल कैलकुलस पे मैं लेने वाला हूं, और ये आपको सुबह 10 बजे से मेरे यूट्यूब चैनल पे लाइव मिलेगा। इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, यहाँ पे आई पे भी मिल जाएगा। वहां से आप इस क्लास को मॉर्निंग 10 बजे 7 जनवरी को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी अगर आप CSIR NET का कोर्स ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो हमारा जो स्कॉलरशिप टेस्ट है वो भी यहाँ पे 7 जनवरी को होने वाला है। ये जो स्कॉलरशिप टेस्ट है सुबह 9 से शाम को 6 बजे तक रहेगा। अगर आप टेस्ट में अच्छा स्कोर करते हो और आपकी रैंक अच्छी आती है तो आपको ये स्कॉलरशिप यहाँ पे मिल सकती है। और अगर आप IIT JAM 2025 exam की तैयारी करना चाह रहे हैं तो हमारी जो फीस है वो सिक्स ट्रिपल नाइन है फॉर IIT JAM 2025, और 2026 की तैयारी करना चाह रहे हैं टेन ट्रिपल नाइन है। सुनिए जो कोर्सेज है हमारा मैथ्स केयर एप्लीकेशन पे आपको मिल जाएंगे। बाकी अगर आप IIT JAM CUET PG 2024 के लिए क्रैश कोर्स करना चाह रहे हैं तो वन ट्रिपल नाइन में आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा। हमारी जो कॉम्बैट सीरीज जहां पे मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस कराता हूं वो फाइव डबल नाइन में आपको मिल जाएगी। हमारी जो टेस्ट सीरीज है IIT JAM 2024 के लिए वही फाइव डबल नाइन में आपको मिल जाएगी। ये हमारी शॉर्ट नोट्स की बुकलेट है जो कि अभी हमने रिलीज करी है। Booklet CSIR NET, IIT JAM, CUET PG और GATE exam के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सुनिए मैथ्स केयर ऐप पे अवेलेबल है, इनको आप वहां से बाय कर सकते हैं। 249 का इसका प्राइस है। बाकी हमारी जो बुक्स है ये भी आपको मैथ्स केयर ऐप पे मिल जाएगी। सुनिए हमारा मैथ्स केयर ऐप है जो कि एंड्रॉइड एंड आईओएस पे अवेलेबल है और ये हमारा टेलीग्राम, इसको ज्वाइन कर लीजिए। हमारी क्लासेस के अपडेट्स यहाँ पे मिलते रहते हैं। कैसे आपको मैथ्स केयर ऐप पे सब्सक्रिप्शन लेना, इसका वीडियो आप यहाँ पे जाके मिल जाएगा। हमारी जो वन शॉट सीरीज है जो कि लाइव होती है और बिल्कुल फ्री है, उसको अगर आप देखना चाह रहे हो तो यहाँ पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.